Good morning friends, welcome back to CG job education. साथियों, जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको शिक्षक भर्ती से जुड़ी अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। देखिए, गरियाबंद जिले में एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय जिला गरियाबंद के अंतर्गत आपका शिक्षक के 31 पदों पर भर्ती निकाली गई। जी हाँ, बहुत सारे साथी बोल रहे थे कि सर हमारे जिले का जो एकलव्य विद्यालय है वहाँ पर शिक्षक की भर्ती क्यों नहीं आ रही है, तो आज हम उन्हीं की जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। देखिए साथियों, कार्यालय कलेक्टर आदिवासी विकास गरियाबंद छत्तीसगढ़, तो जिसके अंतर्गत आपका वैकेंसी आई हुई है। आप देख पाएंगे यहाँ पर उपरोक्त विषय अंतर्गत लेख है, ठीक है, कि <coughs> इसमें हम ज़्यादा डिटेल्स पर चर्चा नहीं करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं विज्ञापन का विस्तृत विवरण विभाग के वेबसाइट www.eklavya.cg.nic.in या जिले की वेबसाइट gariaband.gov.in पर जैसे ही आप जाओगे तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आवेदन की तिथियों की हम बात करें साथियों, तो आवेदन की तिथि शुरू हो चुकी है और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 27 अप्रैल 2023। जी हाँ, 27 अप्रैल तक आप आवेदन कर पाएंगे। जो भी साथी इच्छुक हैं 27 अप्रैल तक आवेदन जरूर करें। आप देख पाएंगे ये जो टोटल पोस्ट, पोस्ट जो है आदिम जाति कल्याण विभाग जैसे कार्यालय कलेक्टर जिला स्तरीय समिति आदिम जाति कल्याण आवासीय एवं आश्रम शैक्षणिक संस्थान या आवासीय विद्यालय है साथियों, जो कि एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय के नाम से प्रसिद्ध है, जहां पर गेस्ट टीचर की भर्ती किया जाना है। तो इसके लिए वैकेंसी डिटेल्स की हम बात करें तो <coughs> 27 अप्रैल तक तो डेट है ही, ठीक है। वैकेंसी डिटेल्स भी आपको स्क्रीन पर शो होने लगा है। आप देख पाएंगे यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर है, ठीक है, तो post graduate teacher, trained graduate teacher है, सॉरी, तो टीजीटी, तो टीजीटी में माध्यमिक स्तर एकलव्य कोसमबुड़ा, तो कोसमबुड़ा स्कूल में हिंदी विषय के 2 पद शामिल हैं, अंग्रेजी विषय के भी 2 पद शामिल हैं, गणित विषय के 2 पद हैं, विज्ञान के 1 पद, संस्कृत के 1 पद, सामाजिक विज्ञान के 1 पद शामिल किए गए हैं। ये जो टोटल जो पद हैं टीजीटी के पद हैं, ठीक है, तो टीजीटी के पद हैं और आरक्षित कैटेगरी भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे साथियों, ठीक है। तो ये तो रहा ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर कोसमबुड़ा की। अब इसके अलावा आपका पोस्ट ग्रेजुएट टीचर कोसमबुड़ा की हम बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर में आपका साथियों हिंदी में 1 पद, अंग्रेजी में 1 पद, गणित में 1 पद, रसायन में 1 पद, भौतिकी में 1 पद और जीव विज्ञान में 1 पद पर भर्ती होना है। तमाम जो पद है अनारक्षित के हैं, मुक्त के हैं, कोई भी साथी इसके लिए आवेदन करने हेतु पात्र हैं। <coughs> इसके अलावा साथियों आपका गैर शिक्षकी पद में भी छात्रावास अधीक्षक की भर्ती किया जाना है। जी हाँ, छात्रावास अधीक्षक के दो पद हैं, जिसमें महिला के एक पद हैं और पुरुष के एक पद हैं और ये भी मुक्त में है, कोई भी साथी आवेदन करने के लिए पात्र हैं। इसके अलावा साथियों, आपका ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में देहारगुड़ा के एकलव्य विद्यालय में भी आपका शिक्षकों की भर्ती आई हुई है, जिसमें हिंदी के दो पद हैं और अंग्रेजी के दो पद शामिल किए गए हैं। इसके लिए बात करें हम, देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर शो हो रहा है। आरक्षित कैटेगरी की बात करें तो आप डिटेल स्क्रीन पर शो हो रहा है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आप देख पाओगे। ठीक है, ये तो रहा टीजीटी में। अन्य और पद हैं साथियों, जिसके अंतर्गत देख सकते हैं टीजीटी में एक देहारगुड़ा के अंतर्गत ही ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में गणित के दो पद, विज्ञान के दो पद, संस्कृत के दो पद और सामाजिक विज्ञान के दो पद शामिल किए गए हैं। ये टोटल जो पद है देहारगुड़ा के ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर एकलव्य विद्यालय में निकलने वाले पोस्ट हैं। गैर शिक्षकी पद में यहाँ पर भी आपका छात्रावास अधीक्षक के दो पद हैं साथियों, जिसमें आपका एक पद महिला और एक पद पुरुष है, जो कि मुक्त में है, कोई भी साथी आवेदन करने के लिए पात्र हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो कुल 31 पदों पर भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो साथियों आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए न्यूनतम 50% अंकों के साथ आपके पास स्नातक भी होना चाहिए एवं बीएड, बीएड की भी डिग्री आपके पास होना चाहिए। जो स्नातक की योग्यता है संबंधित विषय में होना चाहिए। जैसे आप टीजीटी इंग्लिश के लिए कर रहे हो तो स्नातक में अंग्रेजी विषय हो, हिंदी कर रहे हो तो स्नातक में हिंदी विषय हो, साइंस या गणित से कर रहे हो तो स्नातक में वो विषय होना चाहिए। इसके अलावा आपका अपर प्राइमरी का या तो सी टेट पास होना चाहिए या राज्य की टेट परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की बात करें, पीजीटी की बात करें तो न्यूनतम 50% अंकों के साथ स्नातकोत्तर तथा बीएड होना आवश्यक है साथियों। ठीक है, इसके अलावा जिस सब्जेक्ट के लिए आप स्नातकोत्तर शिक्षक हेतु आवेदन कर रहे हैं उस विषय में स्नातकोत्तर होना चाहिए। जैसे इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में पीजी होना चाहिए, एमए इंग्लिश और बीएड की डिग्री आपके पास होना चाहिए। वैसे ही आप पीजीटी की बात करें हम केमिस्ट्री के तो एमएससी केमिस्ट्री होना चाहिए प्लस बीएड की डिग्री आपके पास होना चाहिए। इस तरह से स्नातकोत्तर प्लस बीएड की योग्यता यदि आपने ले रखा है तो आप पोस्ट ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के इन पदों के लिए आवेदन करने हेतु पात्र हैं। बात कर लें हम छात्रावास अधीक्षक की योग्यता की, तो छात्रावास अधीक्षक के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आप स्नातक की योग्यता आपके पास होना चाहिए, जो कि मेन योग्यता है साथियों, ये आपका होना आवश्यक है। ठीक है, तो यदि आप इच्छुक हैं तो बिल्कुल इन पदों के लिए आवेदन करें। उम्र सीमा या अन्य जो जानकारी है उनके संबंध में हम बात करें देखिए, फ्रेशर कैंडिडेट और सेवानिवृत्त कैंडिडेट के अलग अलग उम्र सीमा निर्धारित है। यदि आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो पीजीटी टीजीटी के लिए 1 अप्रैल 2023 की स्थिति में न्यूनतम 21 वर्ष और अधिकतम 60 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, छात्रावास अधीक्षक के लिए 26 से 45 वर्ष निर्धारित है। यदि आप सेवानिवृत्त शिक्षक हैं तो आपकी जो न्यू आपकी जो अधिकतम आयु सीमा पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए और आप स्वस्थ हो इसके लिए आपको फिटनेस सर्टिफिकेट भी देना होगा जो सेवानिवृत्त शिक्षक है उन सभी के लिए। ठीक है, तो ये योग्यता रहा साथियों। यदि आप इच्छुक हैं, योग्य हैं तो बिल्कुल आप इन पदों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। वेतनमान की भी हम बात करें, पारिश्रमिक की हम बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए आपको वेतन अधिकतम जो है पैंतालीस हजार रुपये प्रति माह वेतन मिलेगा। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए बयालीस हजार रुपये प्रति माह मिलेगा और छात्रावास अधीक्षक के लिए आपको छत्तीस हजार रुपये प्रति माह वेतन प्रदान किया जाएगा। अच्छी सैलरी है साथियों, यदि इच्छुक हैं तो बिल्कुल आप आवेदन करें। सैलरी भी बहुत अच्छा दिया जा रहा है केंद्रीय विद्यालय और सॉरी एकलव्य विद्यालय संगठन द्वारा। मैं पुनः बता दूं, आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 27 अप्रैल 2023 निर्धारित की गई है और आवेदन का माध्यम ऑफलाइन है। जी हाँ साथियों, आप क्रमांक तीन में देख पा रहे होंगे, निर्धारित आवेदन पत्र के प्रारूप में समस्त स्वप्रमाणित अभिलेखों के साथ एक बंद लिफाफे में सील बंद करके कार्यालय सहायक आयुक्त आदिवासी विकास गरियाबंद कलेक्ट्रेट परिसर क्रमांक पक्ष कक्ष क्रमांक छप्पन में रजिस्टर्ड डाक या स्पीड पोस्ट से भेजा जाना है। ठीक है, ये ऑफलाइन मोड है, पोस्ट में जाकर आपको स्पीड पोस्ट करना है या रजिस्ट्री की डाक के माध्यम से आपको भेज देना है। भेजना है तो आपको लिफाफे में स्पष्ट रूप से लिफाफे में लिखा होना चाहिए कि कौन से पद के लिए आप भेज रहे हो। ठीक है, उन चीज़ों को भी आपको ध्यान देना आवश्यक है। साथ ही साथ वर्ष कौन से तेईस और चौबीस सत्र के लिए आप भेज रहे हैं तो वो भी आप मेंशन उसमें रखें लिफाफे के अंदर। ठीक है, छोटी छोटी चीज़ें बेहद ज़रूरी होती है साथियों, यदि आप उन चीज़ों को ध्यान में रखेंगे तो आपके लिए भी बेहतर होगा। तो अच्छा अवसर है, देख सकते हैं यहाँ पर आवेदन पत्र का प्रारूप भी दिया हुआ है जिसमें आप आवेदित जिले के नाम <coughs> भरेंगे, संवर्ग के नाम, आवेदित पद का नाम, आपका नाम, लिंग, पिता, जाति, जन्मतिथि, तमाम चीज़ें आप ऐड करेंगे। आपका पत्र व्यवहार का पता, mobile number, email ID, Aadhaar number भी आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। उसके बाद जितनी भी आपकी क्वालिफिकेशंस हैं, जितनी भी आपकी योग्यताएं हैं, आप बिल्कुल इसमें मेंशन करेंगे। ठीक है, अच्छा अवसर है। यहाँ पर देख सकते हैं, कई साथी पूछ रहे थे कि सर इसमें क्या भरना है, तो पद स्थापना हेतु प्राथमिकता का क्रम, यहाँ पर इस फॉर्म में नोटिफिकेशन में दो स्कूल है, तो आप प्राथमिकता के क्रम में कौन सी स्कूल को पहले नंबर में, फिर कौन सी स्कूल को दूसरे नंबर में आप डालने वाले हैं, तो बिल्कुल आप प्राथमिकता के क्रम में उसको डाल सकते हैं। उसके बाद में अच्छे से भर लेने के बाद में एक घोषणा पत्र भी आपको दिखाई दे रहा होगा कि मैं जो भी हूँ घोषणा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई समस्त जो जानकारी है मेरे ज्ञान एवं विश्वास में पूर्णतः सही है। मेरे द्वारा दी गई जानकारी त्रुटिपूर्ण पाए जाने पर मेरे विरुद्ध जो है कार्रवाई की जाएगी एवं मेरा आवेदन स्वमेव निरस्त माना जाएगा, जिसके लिए मैं स्वयं जिम्मेदार रहूंगा या रहूंगी। तो यहाँ पर आपको डेट भी मेंशन करना पड़ेगा और अपना जो सिग्नेचर है वो करके आपका प्लेस भी आपको डाल देना है। इस तरह से डालने के बाद में आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री डाक के माध्यम से आवेदन को भेज देना है साथियों। तो अवसर अच्छा है, जो भी साथी इच्छुक है तो बिल्कुल आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। एक चीज़ मैं और बता दूं कि कई साथी यहाँ पर बोल रहे हैं कि सर आवेदित संवर्ग का नाम क्या है, कैसा है, शैक्षणिक संवर्ग। भाई शैक्षणिक संवर्ग को आप देख लेंगे, उसमें कुछ भी आप डाल सकते हैं जो चीज़ें आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो संवर्ग में ज़्यादातर तो ये ट्राइबल एरिया का स्कूल है, ठीक है। तो ट्राइबल एरिया का स्कूल है तो आप उसके हिसाब से अनु आदिम जाति कल्याण विभाग ऐसा कुछ भी डाल सकते हैं, क्योंकि जितने भी एकलव्य की स्कूल संचालित किया जाता है ऐसी जगहों पर ही संचालित होता है, ठीक है। तो अवसर अच्छा है साथियों, काफ़ी अच्छी सैलरी भी है। यदि आप इच्छुक हैं तो बिल्कुल आप इन पदों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। जय हिंद।